कि दर्शकों हमारे समख्च शुषेना महाराष्ट वहातुख सेना के उलाज सिंठा को बस्ती थे हैं कि देखें नाकूर शहर की जो समस्या है कि अवैद वाहतुक और पार्किंग कि इसमें सबसे बड़ा मुद्दा यह देखा जाए कि गनिस पेट के अंदर जो क्योंते हैं यसकी महामंडल है और वहीं पे नाकपूर शहर के इंदर जित्ते ट्राइविस के आफिस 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 आप देखोंगे तो सब के ट्राइविस आफिस के वहीं इसके उपर एक तो ां फ統 nya किसी भी दुकंतर को दुकान खुलने के पहले उसकी देखेजाते इसको गुमास्ता देने के पहले सब की ऐ कही कि दुकान खोड़ रहा है अगर ऑट ज्यस्तों याई भी व् racumo के अज कि न कर दिऊ कानी को बड़े सकी आफिस नींڈ कर दे भिचास पूर की बश मोesta सब लोगों ने आवाज उठाया हमने तक क्या आवाज उठाया है हमने आएट्यों को भी लेटर दिये वाहतुब डिपार्ड्मेंट को भी पत्र दिये महाराष्ट्य परिवहन जो नंत्री हमारी गणकरी साहब उनको भी दिया हुआ है उनकों पत्र दिया फर होता है फंट जाता है जो उनकी मनमाना और यो परिक्स विस्द्र बसे चलब अब्सक्राइब त्ट करने के लिए उनकी अधीकरी उनको कहते हैं तो अपना पूरा रास्टे कोई वगड़ रहता तो फोले रहता है अपने बार-बार जिलाधीकरी को भी नियां दिया हुआ दिए उसके बावजुद भी उसके कोई नियंटरण नहीं तो उसके नियंटरण लाने के लिए आप आपके कारगर कदम उठाऊंगी तो परियोन मंद्री जी को अभी हमने यह सारी जो काला चिट्था जितने आज तक कि हमने कर्रोस्पोंडेंस किये देखा है कि जो ट्रावल से उसको अगर पचास सीट की परमिट है यह 25 सीट अगर अला हुए तो लगेज उस सीट के अनुसार कि रहेंगा कि यह 25 सवारी है तो उसके अनुसार उसको सौप किलो प्यास किलो जो किलो एक निर्था जारी लेकिन आप ट्रावल को देखना उपर तो पूरा यह लोड तो यह जैसा ट्रांसपोर्ट के ट्रकेट अशा माल लेकर जाती है वह जो कि अधिके अंतर कर देखा जाते सबसे बड़ा इस अपराद है और मैं इसलिए मानता उसको अपराद है कि उसके सामान की कोई चीकिंग नहीं है नक्टोलनाके पर उसके सामान अगर उसमें गोला बारूद बं लेकर कहीं से आ रहा है तो उसकी जवाबदारी कुल लेने वाला कि वह जो सबस्का सामान नहीं है उसके ब्याग जोला जंडी तो सब उसके पास में है इनकी ट्रावस बस के पीछे छोटी पेटी होती उसके अंदर सामान रहता है और उपर अंदर दीया कि और वर वर्लावस में बीच में ट्रावस रोका हुआ था तावर जो इंदि इसनी सवारी बरी इसनी पूरी धिर और पूरा यह अगर नहीं रोकते तो गल्ती से वह ट्रावस कहिंपी भी पलड़ सकती थी उस समय में एकसाईज वाले को इस नहीं को कि इसके लिए हम हमारे मुख्य मंत्री साब को इस सारी चीजे जब भी हमारा डेपोटेशन जाएगा अउगत करवाएंगे संबनी जो मंत्री रहेंगा उनसे कहेंगे कि साब इसके उपर आप लीगली कड़क करवी करो कि वहां पर केबीन में देखोंगे कम से पंद्रा लोग बढ़ते हैं कि बने केबीन में पंद्रा लोग बढ़ते हैं अंदर ना जाने किट्टे इस्टू डाल देते हैं इसके उपर बंदी के लिए हम लोग हमारे परिवन मंद्री को मिलने वाले हैं उसके उपर मांग करेंगे एमिजेट इसको प्रोप लगाओ जो भी ट्रावेल्स हो जितकी स्कीट उत्ती लेकर कर जाएंगे उनको आप अब समय है समल जाओ नहीं तो फ्यूचर में बहुत बड़ी तकलीफ होगी चार गाड़िया तो चार गाड़िया नियमा नूसारी चलाएं पर इसी तीना हो कि चारो गाड़ी को हम लोग खड़ी करवा दें कि चलने काबिल न रहे क्योंकि दन का प्रावधान सभी के लिए आज तक कि तुम दन भरे नहीं लोगों से वसूलते गए यह सरकार यह बर्दास नहीं करेगी कि मानने गड़करी साब ने अब इस चालन बढ़ा है आम नागरिकुष की बहुत ज़्या तक है और जिस तरीके से बोलना चाहती है जिस तरीके से दर्द बया करना चाहती है यह मैं इसको दुख नहीं बोलूँगा हमारे आज इसे आप साती हैं इस चैनल वाले हैं पत्रकार हैं वो उसके दुख डड़को उस तरीके से खुले रूप में रख भी नहीं पा रहे ना उनके उपर भी कई भी संगतिया है कहीं न कहीं कुछ दबाव यंत्रा ना बलो यह कुछ भी वो भी उस जनता की सब्सक्राइब करते रहें कि और ना के पर फास्टेक्स की जो अभी कंडिशन डाली हुए सरकार में मंत्री में तो उसको आप कितना जाय जमान को देखिए यह इस्टुमेट है कि यह अभी फोर्जी यहां दे रहा है मैं यहां से बाहर निकल लगा जार के वासपता चल चला कि फोर्जी निया तूजी पी आ गया है तो मस्नेरी सही रिजल्ट देगी कोई जुन यह कि वह सौकी स्पीड हो तो कि इसलिए और टोटल गलत है मैं उसका तो बढ़तों को य जरू जरू